नमस्कार दोस्तों आज इस वीडियो में मैं ऐसे एक वाद के विशे में चर्चा करने आया हूँ और जबाब देने आया हूँ दो ऐसे व्यक्तित को जो आपको गुमराह कर रहे हैं और हम भारतियों को जो 80% भारत में रहने वाले हिंदू भाई हैं उनके अंदर बिभाजन करके हम पे सासन करने की ममसा लगभग जाहिर कर रहे हैं तो आज हम बात करेंगे दो ऐसे व्यक्ति नमबर एक बामन मेशाराम के बारे में और दूसरे भंते महराज के बारे में जिनको आज आप सोचल मीडिया पे बहुत अन्य विसेओं पर चर्चा करते होगों मिलेंगे उन्हीं के कुछ जवाब देने के लिए आज मैं आया हूँ और मैं अपने कूर्म छत्रे भाईयों को ये बता दूँ कि एक वाद जो सूद्रवाद के नाम से इस भारत में फैलाय जा रहा है बहुजन वाद के नाम से भी इसको फैलाय जा रहा है भारत के अलग-अलग कोनों में इसको कई अलग-अलग नाम दे दिये गये हैं ताकि हम भारतियों को तोड़ा जा सके हम भारतियों से मतलब है कि जो यहां पे रहने वाले हिंदू सनातनी देखते हैं उनको तोड़ा जा सके और उन्होंने एक बहुत सीधा रास्ता अपना है सिर्फ वो हमारे ही महापूरसों को गालिया दे रहे हैं वो हमारे आपके सभी क्योंकि हमारे जितने भी भारतिये देकर वो अपनी राजनीत को सिध्ध करना चाहते हैं तो आज हम आपके समख्च कुछ ऐसे प्रमार पेस करेंगे और जवाब देना चाहेंगे बामन मेशा राम जैसे लोगों को जिन्होंने अपनी सेकेंडरी स्कूल तक की सिर्फ सिक्षा की है और वो बात करते हैं बाबा बात कालेज गये और फिर वामसेब जाएं के लिए और वहीं से उनका ज्यान विस्त्रित होना शुरू हो गया तो यह रही उनकी असलियत जो उनकी सिक्षा आदी के विसे में चर्चा थी छोटी सी चर्चा मैंने आपको बता दी और आगे वीडियो में बने रही हैगा मैं बंते महराज को भी जबाब देना चाहता हूँ जहां पर उन्होंने पूछा था आत्मा के विसे में और मतलग एक ट्रेंड चल गया है कि हम अपने ही परिसिक्षित समाज जो समय ब्रहमर का जाता था उसी को गाली दे उसी को देश का आकरांता बताएं और यह कहां से स्टा यदि आप देखेंगे तो जो हमारे बढ़ाई विरादरी है कुमार विरादरी है लोहार विरादरी है जो विस्व कर्मा के वनसज कहे जाते हैं वो भी अपने आपको ब्रहमर के वनसज बताते हैं क्योंकि उनकी वियुत पद्दी ब्रहमा के मानस पुत्रों से बताई गई में आप देखें तो कस्मीर से लेके कर्णिया कुमारी तक डिसाल भारत है लेकिन अगर आप देखें तो कस्मीर में कस्मीरी कोई पंडित पूरे भारत नहीं मिलेगा तो वहां पे एक tofriend it a एक कि वहां के ब्यश्चा पर व अपना नाम रख देते थे अब उसके बाद अगर आपриз पंजाब में आएंगे तो ब्रह्मर कुछ और सर्वेंम लिखता है उसके बाद आप पुत्तर परदेश में तो ब्रहमण कुछ और सरनेम लिखता है जैसे मिसरा, सुगला, तेवारी बिहार में इस तरह के लोग मिलेंगे फिर उसके बाद अज्छा मिलेंगे उत्तर प्रदेश में आपको बहुत कम मिलेंगे उसके बाद महाराश्री में जाएंगे तो वहां पर सरनेम कुछ और यह पुषित कर सकते हर प्रदेश में अलग-अलग सरनेमों की परंपरा रही है और यह बात हमारे नेता जानते थे 1947 में जब भारत आजाद हुआ तो वहां से उन्होंने कैटगरी को बनाना शुरू किया जो बामन मेशाराम हमेशा पूछते रहते हैं कि अधरवाइकोड काश्ट के लोग कहां लिखा है कि वो हिंदू है तो मैं उसको बामन मेशाराम मुर्ख को यह जबाब देना चाहता हूं कि वह भी सी जो सब्द आया वो 1947 में फांद हुआ और उससे पहले हमारे सास्त्र लिखे गए थे तो जाहिर सी बात है कि वो सब्द उसमें नहीं मिलेंगे क्यो कि बिस्वामित्र विश्व कर्मा समाज को उन्होंने डाल दिया क्यों कि वह पर उन्होंने तथ्षि ठीक नहीं है इसलिए अधरवाइपोएड कास्ट में डाल दिया गया तो इस तरह से तो इन्होंने पहले तोड़ा चोटा किया साइज को घटाया यानि कि पढ़े लिख मानसिक्ता भी उनको दी गई है ग्रिफ्ट में क्योंकि उनको जो अब उन्होंने बढ़ा ही उनसे मिलते हैं तो अधरबर कोड़कास्ट में तो उनको लगता है कि नहीं जो यदी सामान नहीं होता तो प्रहमर होता यह मानसिक्ता इस विचारधारा का आरंब भी हमां 1947 से रहन सुद नहीं रह गई थी उसके कान क्योंकि यहां पर जो इनकी लाइबिरी थी उसको बिटिस ने भी जलाया मुगलों ने भी जलाया जिसने चाहां वो जलाया और जलाया इसलिए ताकि आप पर राज कर सके और यह बामन मेशाराम जैसे उसी भावनाओं का प्रयोग करके आ को बैक्ति जाति विशेस का नहीं हो या था यदि इस बात पर किसी इस इस तर पर वो कोई बैक्ति मुझसे डिवेट करना चाहे तो मैं खुला आमन्तरन करता हूं उसको यह चैलंज करता हूं कि वो मुझे दिखाए कि कहां हिंदू सनातन सास्त्रों में जातिगत व्यवस् संस्कित भारत में पैदा हुई संस्कित भारत में बोली जाती थी बोली जाती है और उसकी मूल प्रति आस्ट्रेलिया कैसे चली गई मूल प्रति भारतियों के पास होगी मूल प्रति बनारसिंदू इंवर्ष्टी में उन प्रतियों पर यदि ब्रामन में साराम में दम है अर ये बहुजन सब्दाатоं का प liksom हमारे सास्ट्पों में आया कियोग है किस और धर्म की बात करते हैं तो किस संजों अधर बैक वर्क पाट कार यसी- 키 यह सब्सक्राइब लोग हैं वो लोग हिंदू नहीं यह कहाँ पर लिखा है वह सिर्फ यह ना बताएं कि हिंदू हैं सिद्ध करें आप से तो सिद्ध कर रहा हूं कि सथी सब को टेस्ट कराई वह डियने की बात करते हैं आपको याद होगा कि इनी बहुजनों के नाम पित्तर प्रदेश में एकर सता में आया है लेकिन क्या हुआ उसे और उसे क्या बहुजनों को कौई फाइब पाइदा हुआ क्या बहुजनों का विकास हो गया क्या गरीबी हट गई नहीं उसने अपना विकास किया अपनी आए बढ़ाई अपने बैंक बाइलेंस को बढ़ाया और ग्रहमनों का विरोध करके सत्ता पर आई लेकिन उसके बाद आपके साथ बिल्कुल जहां आप थे आप देखें तो वह भी अपने मात्य पर बिंदी लगाती हैं और यह बताते हैं कि मैं बहुत ही सुद्ध भासी हूँ और मैं मूषि निवासी हूं मूषि बाहरी निवासी काломस्ट जो लेकिया है फिरें रही हिंदू है और अब मैं बात करता हो हम बंते महराज की, बंते महराज का अभी एक वीडियो वारल हो रहा था, उसमें मैंने देखा कि वो किसी परिवार कहा जाते हैं, माइक वाइक सेट कराते हैं, पूरा और फिर बताते हैं कि यद मैं हाथ को काट दूँ तो हाथ वहाँ पर तरपता रहता है, और मैं यहाँ पर तरपता रहता हूँ, तो क्या दो आत्मा हैं या बहुत सारी आत्मा हैं, एक आत्मा का कांसेप्ट ही जूट है, तो मैं भंते महराज को बताना चाहता हूँ कि यह आत्मा परमात्मा का कांसेप्ट समझने के लिए आप आपको बहुत ही परिमार्जित होना पड़ेगा तब आप कुछ समझ पाएंगे भंते माहराज आप मुझे ये बताइए जितनी चीजें हिलती डूलती हैं क्या वो जीवित होती है क्या उसमें आत्मा होता है नदी बैती रहती है क्या वो जीवित है क्या वो सजी हुए क्या वो आत्मा है जीवन के लच्छन सिर्फ एक लच्छन में से नहीं नियत किया जा सकते हैं अब मेरा दूसरा सवाग क्या वो हाथ परजनन कर सकता है जो काट दिया गया नहीं कर सकता लेकिन वो छट पटा रहा है क्योंकि मृत्य की प्रिकरिया से गुजर रहा है मृत्य के प्र death and the life so that hand is in under process of death ये है उसका जबाब वो वहां पर मरने की प्रिक्रिया को पूरा कर रहा है और इस प्रिक्रिया को भी हिंदू सांस्तों ने वर्डित किया है और यदि आप जानना चाहते हैं तो आत्मा उसके पास आत्मा को जो अस्थान बताया गया है वो दिल में हर्दय में बताया है घ्रदय को भी कुछ लोग मस्तिश से कंपेर करते हैं कुछ लोग घ्रदय से इस दिल से हाट से कंपेर करते हैं तो आत्मा का सीथ है अब उन्होंने मुझसे बूछा मुझसे नहीं पूरे समाज इसे ही पूछा कि आप बताएं इतने जारा मेडिकल एक्यूपमें हो उसमें कुछ मानकर ही आगे आप किसी परिकल्पना का उधार कर सकते हैं या परिकल्पना की रचना कर सकते हैं यदि 8-20-3 4-5-6-7-8-9 10 यह कहां पर दिखते हैं फ्र ي ganze Για कोई मुझे दिखाए कहां पर है कंप्यूटर में जो हम इस्तेमाल करते हैं computer इसमें software है मुझे कोई software निकाल कर दिखाए scan करा के दिखाए कि यह software है वहाँ सिप उसके लक्षान logo बना है कि हाँ यह logo है तो software है ऐसे ही यदि आप सांस ले रहे हैं आपका दिल धड़क रहा है आप सोच रहे हैं आप प्रजन कर रहे हैं तो आप जीवित हैं यह ब limit है जैसे चुमबक सिफ लोहे को खी सकता है ना कि वो किसी पत्ती हरी-पत्ती को खी सकता है उसी तरह आपके आख कान मुह जीवा तोचा इन सबका एक limit है उसके बाहर जाकर यह कार नहीं कर सकती है और क्योंकि आत्मा परमात्मा का विशे यह आध्यात्मिक विशे है इसके यह आदमी को चक करने वाला ब्लेड प्रेसर मसीन आप गाय पर चक करें तो इस तरह से साइंस को आई यह सिफ स्वीडो साइंस यह इनका ज्यान बहुत कम होता है यह खुद हायर सिकेंडरी तक पढ़े होए होते हैं और फिर यह आकर ब्रह्मनों को गाली देते हैं हमारे पू पूरी तरह चाहता हूं कि आप अपने आपको सूद्र समझते हैं सूद्र समझने पर विबस हुए क्योंकि 1947 के बास सरकारों ने दिमाग लगाया है क्योंकि आप उस समय देखें तो वहां उस समय तीन विचारधार आये थी एक तो भारत के विभाजन को लेके जो जिन्ना क नेर। तो गांधी जी तो हमारे अहिंसावादी थी उनकी वीचारधारा और जवालना नेरन नेरू को बीचारधार को उन्होंने जोर कर सक्ता हासिर कर लिया जबकि टीसरी वीयचारधार सक्ति की थी उसमें सरदार बल Guard by कराजाद ये तीन विचारधाराएं वहाँ पर थी लेकिन जब लोलुपता वाले और सांती विचारधारा को मिक्स किया गया उसके बाद उन्होंने अपने हिसाब से डिविजन किया है किसी सास्त्र को रख कर या किसी ब्रहमर को बुड़ा कर OBC, SCST, सामान ने ये सब कास्ट बाठी गहीं, ये सब बैठकर आप लोगों ने बंदकमरों में डिसाइड किया है कि कौन OBC में होगा, कोन सुद हो, ये सब बंदकमरों में डिसाइड किया गया है, और ये वही लोग हैं जो तब से अब तत ताक लगाय बैठें ये अपने राजनीतिक फाइदे के लिए, अपने देश को अपने जाती को अपने धर्म को इवन भारतिय समिदान तक को भी तोल मरोकर प्रसुत करते हैं उसमें से भंते महाराज बामसेफ के यह आपके बामन मेसा राम यह सब हैं उसके तो मैं आप सभी मित्रों को यह बताना चाहता था कि इन सभी वीडियो को आप दे मैं आपका मित्र वैद शेक कुमार बस आज आपसे विदा लेता हूं तब तक नमस्कार और मेरा यह ओपन चेलेंज है मेसा राम जी को कि यह उनके अंदर छहमता है तो पहले भारत के यूटूब चैनल के भी राहूल आरी ने भी उनसे सवाल पूछाता तब भी उन्होंने इसका जवाब नहीं दिया मैं उनसे फिर पूछना चाहता हूं कि वह बोल रहते कि हम हिंदू कैसे हैं तो आप बताएं कि हिंदू कैसे नहीं है यह आपको ओपन चैलेंज है अगर आप ऐसा बता सकते हैं तो आप चैलेंज को सविकार करिए और स्थान और जगा नियत कियेगा मैं तुरंत हाजिर हो जामगा तब तक के लिए नमस्कार